आज बात करेंगे Caryl Churchill की। Caryl Churchill Caryl Churchill को समकालीन समय के सबसे विपुल नाटककारों में से एक रूप में जाना जाता है। वह सत्ता के शोषण के चित्रण, गैर प्रकृतिवादी तकनीकों के उपयोग एवं अपने पात्रों के माध्यम से यौन राजनीति और नारीवादी विषयों के अध्ययन के लिए सबसे ज़्यादा जानी जाती है Caryl Churchill. इनके प्रमुख प्लेज में एक प्ले है क्लाउड नाइन, उन्नीस सौ उन्यासी के अंदर दो एक्ट्स में एक नाटक है क्लाउड नाइन का पहला भाग अफ्रीका के ब्रिटिश उपनिवेश में विक्टोरियन युग के दौरान स्थापित किया गया है। ऐसे कई पात्र हैं जो शक्ति संरचनाओं को दर्शाते हैं जो पुरुषों और महिलाओं के विभिन्न नस्लों के लोगों के जीवन को नियंत्रित करते हैं। दूसरा भाग ठीक 25 वर्षों के बाद खुलता है और अधिकांश पात्र फिर से प्रकट होते हैं। यह नाटक अपनी अश्लील भाषा और मुद्दों के साहसिक चित्रण के लिए प्रसिद्ध है, क्लाउड नाइन। दूसरा इनका प्ले है टॉप गर्ल्स, उन्नीस सौ बयासी में आया था। यह नाटक मार्लिन नाम की एक अत्यधिक करियर प्रेरित महिला और अपनी महत्वाकांक्षाओं को पूरा करने के लिए जीवन में चुने गए विकल्पों के इर्द गिर्द घूमता है। यह नाटक उन संघर्षों पर प्रकाश डालता है जिनका महिलाओं को आधुनिक समय में अपनी भूमिकाओं में संबंधित भूमिकाओं से संबंधित सामना करना पड़ता है। परिवार और करियर के बीच उलझी हुई वह ऐतिहासिक पात्रों से मिलने आती है जिनकी कहानियाँ समकालीन महिलाओं के संघर्षों से मिलती जुलती है। टॉप गर्ल्स 1982। इसके बाद आता है सीरियस मनी, ये उन्नीस सौ सत्तासी में आया था। क्लाउड नाइन और टॉप गर्ल्स के साथ चर्चिल के बेहतरीन नाटकों में से एक माना जाने वाला यह नाटक शेयर बाजार के विषय पर व्यंग्य करता है और बड़े पैमाने पर तुकांत दोहों में लिखा गया था। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आपने Caryl Churchill के बारे में अच्छे से जान लिया और इनकी फेमस रचनाओं के बारे में भी स्टडी कर लिया। अगले वीडियो में आगे का कॉन्सेप्ट लेकर के, आगे का टॉपिक लेकर के प्रस्तुत होंगे।